नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज़ नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। क्या Shaheen Bagh देश का हिस्सा नहीं है? क्या Shaheen Bagh में देश का कानून लागू नहीं होता? क्या Shaheen Bagh का भीड़तंत्र देश के कानून को खुली चुनौती नहीं दे रहा? यह सब सवाल उठाए हैं दक्षिणी दिल्ली नगर निगम के मेयर mukesh suryan ने। जिस तरह नगर निगम के दस्ते को अतिक्रमण हटाए बगैर शाहीन बाग से लौटना पड़ा, वह दर्शाता है कि इस इलाके के भीड़तंत्र ने यह ठान लिया है कि इस इलाके में वही होगा जो वह चाहेंगे। Social Media पर ऐसे वीडियोस की भरमार है जिसमें यहाँ के लोग अतिक्रमण विरोधी कार्रवाई करने की हिम्मत दिखाने के लिए सरकार और प्रशासन को खुली चुनौती देते हुए देखे जा सकते हैं। ऐसे में सोमवार को जो कुछ भी हुआ उस पर ज्यादा आश्चर्य नहीं होना चाहिए। टीवी पर पूरे देश ने देखा कि कैसे सुरक्षा बलों की बड़ी संख्या में तैनाती के बावजूद प्रशासन वहां पर कोई कार्रवाई नहीं कर पाया। दरअसल बांग्लादेशियों और रोहिंग्याओं की Shaheen Bagh में इतनी ज्यादा आबादी हो गई है कि कुछ लोगों के लिए यह राजनीतिक ताकत बन गई है। यही बात यहां रह रहे घुसपैठिए भी जानते हैं कि उन पर आंच भी नहीं आने दी जाएगी, इसलिए वह बेखौफ होकर सरकार और प्रशासन को चुनौती देते हैं। खास बात यह है कि Shaheen Bagh में बुलडोजर पहुंचा तो कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के नेता वहां पहुंचकर विरोध प्रदर्शन करने लगे तो सीपीएम कोर्ट में चली गई। लेकिन मंगलवार को जब new friends colony और मंगोलपुरी सहित अन्य इलाकों में अतिक्रमण विरोधी कार्रवाई हुई तो कोई नेता या कार्यकर्ता आकर बुलडोजर के आगे नहीं लेटा। ऐसे में सवाल उठता है कि कुछ नेताओं को Shaheen Bagh से इतना प्यार क्यों है। सबको समझना होगा कि नगर निगम की कार्रवाई किसी धर्म विशेष के खिलाफ नहीं की जा रही है। यदि अतिक्रमण नहीं हटाए जाएंगे तो ट्रैफिक जाम से कैसे निजात मिलेगी? यदि अतिक्रमण नहीं हटाए जाएंगे तो जरूरत पड़ने पर एम्बुलेंस या फायर टेंडर कैसे गलियों में घुस पाएंगे? यदि घुसपैठियों की पहचान नहीं की जाएगी तो कल को वह आपके लिए भी समस्या पैदा कर सकते हैं या उनके गलत कार्यों के चलते आप कानूनी शिकंजे में फंस सकते हैं। यदि घुसपैठिए यहाँ बसते जाएंगे तो आपके हिस्से के संसाधनों पर धीरे-धीरे अपना हक जताने लग जाएंगे। अभी जिनको यह सब कार्रवाई किसी धर्म विशेष विरोधी लग रही है, उन्हें जब यह समझ आएगा कि उन्होंने अपने क्षेत्र के विकास और अपने बच्चों के भविष्य की राह में रोड़े अटकाए हैं, तब तक बहुत देर हो चुकी होगी। लेकिन सवाल यही है कि Shaheen Bagh के लोगों को समझाए कौन? आपको ध्यान होगा कि संशोधित नागरिकता कानून के खिलाफ Shaheen Bagh में चले आंदोलन के दौरान यहां के लोगों ने ना तो सरकार की सुनी थी और ना ही सुप्रीम कोर्ट की। सुप्रीम कोर्ट की मध्यस्थता कमेटी Shaheen Bagh के आंदोलनकारियों को समझाने में नाकाम रही थी। देखा जाए तो Shaheen Bagh जैसे कई इलाके अब राजधानी दिल्ली में हो गए हैं, जहां आबादी अनुपात बुरी तरह बिगड़ा हुआ है। माना जाता है कि ऐसे इलाकों में हो रहे गलत कार्यों पर कार्रवाई करने से पहले पुलिस को भी सोचना पड़ता है।
हाल ही में जहांगीरपुरी में सबने देखा कि कैसे छतों पर से पत्थर बरसाए जा रहे थे। यदि आबादी के बिगड़े अनुपात वाले इलाकों में एक सर्च ऑपरेशन चला लिया जाए तो घरों या छतों से ऐसी ही सामग्री बरामद होगी। यही नहीं, Gyanvapi मामला देख लीजिए। यहाँ अदालत ने Gyanvapi मस्जिद परिसर में जो सर्वे करने का आदेश दिया था उस कार्य में बाधा डाली गई। यह जानते हुए कि सर्वे टीम आ रही है, बड़ी संख्या में वहां लोग एकत्रित हो गए। अदालत द्वारा नियुक्त कमिश्नर हिंदू और मुस्लिम पक्षों के वकीलों के साथ Gyanvapi Sringar Gauri Mandir परिसर के अंदर गए, लेकिन करीब दो घंटे अंदर बिताने के बाद सर्वे टीम बिना काम किए ही बाहर आ गई, क्योंकि कथित रूप से मुसलमानों ने टीम को अदालत के आदेश के अनुसार वीडियोग्राफी और सर्वे कार्य करने के लिए मस्जिद क्षेत्र में जाने की अनुमति ही नहीं दी। यहाँ जिस तरह अदालती आदेश की राह में भीड़तंत्र आया, वह साबित करता है कि ऐसे संवेदनशील मामलों में कार्रवाई के समय सरकारों को और सतर्कता बरते जाने की जरूरत है। बहरहाल, लोकतंत्र पर भीड़ तंत्र के हावी होने के कई उदाहरण हैं। अभी पिछले साल ही मोदी सरकार ने तीन कृषि सुधार कानूनों को भीड़ तंत्र की वजह से ही वापस लिया था। तीन कृषि सुधार कानून किसानों के हित में थे, इस बात की पुष्टि उच्चतम न्यायालय द्वारा नियुक्त विशेषज्ञ समिति ने भी की थी। लेकिन उसके बावजूद भीड़ तंत्र ने जिस तरह देश का माहौल बिगाड़ा, उसको देखते हुए सरकार ने देश हित में उन कानूनों को ही वापस लेने में भलाई समझी थी। यही नहीं, हाल ही में रामनवमी पर्व के दौरान जिस तरह कई राज्यों में हिंसा हुई और मीडिया रिपोर्टों से जो चीजें सामने आई, वह भी भीड़ तंत्र की बढ़ती हिम्मत का ही सूचक है। यह सब घटनाएं यकीनन देश का माहौल खराब कर रही हैं। केंद्र और राज्य सरकारों को चाहिए कि इस मामले में एकजुटता दिखाते हुए कार्रवाई करें। साथ ही धर्म गुरुओं के माध्यम से समाज के लोगों को समझाया जाना चाहिए कि विकास कार्यों को धर्म के चश्मे से नहीं देखा जाए और महामारी के बाद तेजी से आगे की राह पर दौड़ रही भारतीय अर्थव्यवस्था को पटरी से उतारने की ताकतों को सफल नहीं होने दिया जाए।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।